Hello everyone, welcome to Pratik IQ. आज हम लोग देखेंगे Indian geography MARATHON SERIES का पार्ट वन और आज का हमारा टॉपिक है भारत के महत्वपूर्ण दर्रे। इसमें हम लोग स्टेट वाइज जितने भी इंडिया के इम्पोर्टेंट दर्रे हैं सबको कवर करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं दर्रा होता क्या है। पर्वतीय और पहाड़ी क्षेत्रों में आवाजाही के लिए पाए जाने वाले प्राकृतिक मार्गों को दर्रे के रूप में जाना जाता है। The natural routes found in the mountainous and hilly region for the movements are known as passes. तो सबसे पहले देखते हैं लद्दाख। लद्दाख में सबसे ज़्यादा passes कहाँ हैं? लद्दाख में ही। तो सबसे पहले देखते हैं जोजिला दर्रा कहाँ पे है? लद्दाख में। कौन सी श्रेणी में आता है? जास्कर श्रेणी में आता है। जोजिला पास कौन से स्टेट या यूटी में है? तो लद्दाख में है। कौन से श्रेणी में आता है? जास्कर श्रेणी में आता है। और यह जो जोजिला पास है श्रीनगर को कारगिल और लेह से जोड़ती है। जोजिला पास कहाँ है? लद्दाख में। कौन से श्रेणी में आता है? जास्कर श्रेणी में आता है और श्रीनगर को कारगिल और लेह से जोड़ती है। बाकी जितने भी पॉइंट है ना उनका कोई मतलब नहीं है, मैं पीडीएफ दे दूंगा, आप पढ़ लेना खुद से। बस तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। जोजिला पास लद्दाख में है, कौन सी श्रेणी में आता है? जास्कर श्रेणी में आता है और श्रीनगर को कारगिल और लेह से जोड़ती है। श्रीनगर को कारगिल और लेह से कौन सा दर्रा जोड़ता है? जोजिला पास। नेक्स्ट है काराकोरम दर्रा कौन से स्टेट या यूटी में स्थित है? लद्दाख में स्थित है और भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। काराकोरम पास भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है और यारकंद और तारीम बेसिन के लिए सड़क इसी से होकर गुजरती है। अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनेगा, आपसे पूछ सकता है एग्जाम में कि यारकंद और तारीम बेसिन के लिए सड़क कौन से दर्रे से होकर गुजरती है? तो कौन से दर्रे से होकर गुजरती है? काराकोरम दर्रे से। काराकोरम पास कौन से स्टेट या यूटी में है? लद्दाख में है और यह भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। यारकंद और तारीम बेसिन के लिए सड़क काराकोरम दर्रे से होकर गुजरती है। नेक्स्ट है उमलिंगला दर्रा। यह दुनिया का सबसे ऊंचा वाहन योग्य मोटरेबल दर्रा है जो कि लद्दाख में स्थित है। दो पॉइंट बनेगा यहाँ से। उमलिंगला पास कहाँ है? लद्दाख में और यह दुनिया का सबसे ऊंचा वाहन योग्य दर्रा है। सबसे ऊंचा दर्रा कौन है? काराकोरम। और जब पूछे कि दुनिया का सबसे ऊंचा वाहन योग्य मोटरेबल दर्रा कौन सा है तो उमलिंगला दर्रा होगा जो कि लद्दाख में स्थित है।
नेक्स्ट है मिंटका पास। मिंटका दर्रा कहाँ पे स्थित है? लद्दाख में स्थित है और यह काराकोरम रेंज में भारत और भारत, चीन और अफगान सीमाओं के ट्राई जंक्शन पर स्थित है। बस एक ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा इसमें से, इस यहाँ पे इस दर्रे से कि मिंटका दर्रा कौन से स्टेट या यूटी में है, तो लद्दाख में स्थित है और यह भारत, चीन और अफगान सीमाओं के ट्राई जंक्शन पर स्थित है। नेक्स्ट है अघिल पास। अघिल दर्रा कहाँ स्थित है? लद्दाख में स्थित है और यह दर्रा काराकोरम रेंज में केटू चोटी के पास स्थित है। लद्दाख में कहाँ स्थित है? तो काराकोरम रेंज में केटू चोटी के पास स्थित है। अघिल दर, अघिल दर्रा कौन से यूटी में है? लद्दाख में और काराकोरम रेंज में केटू चोटी के पास स्थित है। इसके अलावा लद्दाख में इमिसला दर्रा है, चांगला दर्रा है, खारदुंगला है, लानकला है, पेंसिला है और करातागला है। कौन कौन सा दर्रा है? इमिसला है, चांगला है, खारदुंगला है, लानकला है, पेंसिला है, करातागला दर्रा लद्दाख में स्थित है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो कौन सा है? चांगला दर्रा। चांगला दर्रा लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से यहाँ तक में जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है? चांगला दर्रा लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। C L T CLAT, C L T Changla दर्रा, एल से लद्दाख और टी से तिब्बत। चांगला दर्रा लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। नेक्स्ट है जम्मू, जम्मू और कश्मीर। तो सबसे पहले देखते हैं जम्मू और कश्मीर में बनिहाल पास को, बनिहाल दर्रा। तो पहला क्वेश्चन क्या बनेगा यहाँ पे? बनिहाल दर्रा कौन से स्टेट या यूटी में है? जम्मू और कश्मीर में। जम्मू से श्रीनगर की सड़क इस दर्रे को पार करती है। जम्मू से श्रीनगर की सड़क कौन से दर्रे को पार करती है? बनिहाल पास को या बनिहाल दर्रे को। और यह कहाँ पे स्थित है? तो पीर पंजाल पर्वतमाला में स्थित है। दो क्वेश्चन बन गया यहाँ पे। बनिहाल पास जम्मू कश्मीर में है और जम्मू से श्रीनगर की सड़क इसी दर्रे को पार करती है जो कि पीर बन, पीर पंजाल पर्वतमाला में स्थित है। हालांकि अब इसका इस्तेमाल नहीं होता जब से जवाहर सुरंग बन गया था। जवाहर सुरंग बनने के बाद अब सड़क परिवहन के लिए इसका इस्तेमाल नहीं होता। और एक जो क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पे, आपसे पूछ सकता है कि जवाहर सुरंग कौन से दर्रे में स्थित है? तो कौन से दर्रे में स्थित है? बनिहाल दर्रे में। जवाहर सुरंग कौन से दर्रे में स्थित है? बनिहाल दर्रे में स्थित है।
नेक्स्ट आते हैं पीर पंजाल पास। कौन से स्टेट या यूटी में है? जम्मू और कश्मीर में। यह जम्मू और कश्मीर घाटी के बीच सबसे छोटी और सबसे आसान सड़क प्रदान करता है, जो मुगल रोड पर स्थित है। पीर पंजाल दर्रा कौन से कहाँ स्थित है? जम्मू और कश्मीर में, और यह मुगल रोड पर स्थित है। बाकी किसी पॉइंट से कोई मतलब नहीं है, बस दो ही क्वेश्चन बनेगा यहाँ पे। पीर पंजाल पास कौन से स्टेट में या यूटी में है? तो जम्मू और कश्मीर में है, जो मुगल रोड पर स्थित है। नेक्स्ट है बुर्जिल पास या बुर्जिल दर्रा कहाँ पे स्थित है? जम्मू और कश्मीर में। और बुर्जिल दर्रा जो है कश्मीर में श्रीनगर और गिलगित के बीच एक प्राचीन दर्रा है। जो बुर्जिल पास है कहाँ पे? जम्मू और कश्मीर में है। और बुर्जिल दर्रा कश्मीर में श्रीनगर और गिलगित के बीच एक प्राचीन दर्रा है। नेक्स्ट देखते हैं हिमाचल प्रदेश। तो सबसे पहले देखते हैं हिमाचल प्रदेश के शिपकिला दर्रा को। जो शिपकिला पास है, यह जो दर्रा है समुद्र तल से तैंतालीस सौ मीटर ऊपर स्थित है और सतलज कंठ के माध्यम से हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। दो तीन पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। शिपकिला पास कौन से स्टेट में है? हिमाचल प्रदेश में। और सतलज कंठ जिसे गॉर्ज बोलते हैं के माध्यम से हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। शिपकिला हिमाचल प्रदेश में है और हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। तिब्बत से जो सतलज नदी इसी दर्रे को इसी दर्रे से भारत में प्रवेश करती है। जो सतलज नदी आती है तिब्बत से, वो शिपकिला दर्रे से भारत में प्रवेश करती है। तो तीन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गए यहाँ पे। शिपकिला दर्रा कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। और हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है शिपकिला पास। और तिब्बत से जो तिब्बत से जो सतलज नदी आती है तो सतलज नदी इसी दर इसी दर्रे से भारत में प्रवेश करती है। अच्छा, जॉर्ज क्या होता है? तीखी ढालों वाली तंग घाटी जिसके बीच में से नदी बहती है। और यहीं से कौन सी नदी आती है शिपकिला दर्रे से? सतलज नदी। नेक्स्ट है रोहतांग पास। कौन से स्टेट में है? हिमाचल प्रदेश में। यह दर्रा पूर्वी पीर पंजाल रेंज में तीन हजार नौ सौ उन्यासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। कोई मतलब नहीं है, आपको बस इतना याद रखना है। रोहतांग पास कहाँ स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। और कौन से रेंज में है?
पूर्वी पीर पंजाल रेंज में है। यह मनाली को लेह लेह राजमार्ग से जोड़ता है। रोहतांग पास हिमाचल प्रदेश में कौन से रेंज में है? पूर्वी पीर पंजाल में, और यह मनाली को लेह राजमार्ग से जोड़ता है। इसे हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले के प्रवेश द्वार के रूप में जाना जाता है। रोहतांग पास को लाहौल स्पीति जिले के प्रवेश द्वार के रूप में जाना जाता है। वहाँ पे रोहतांग सुरंग था, उसका नाम अब क्या कर दिया गया है? अटल सुरंग। रोहतांग दर्रे में एक रोहतांग सुरंग था पहले, अब उसका नाम अटल सुरंग कर दिया गया है। नेक्स्ट है बारालाचाला। कौन से स्टेट या यूटी में है? तो हिमाचल प्रदेश में है। बारालाचाला पास कहाँ है? कहाँ स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। और लाहौल जिले को, हिमाचल प्रदेश के लाहौल जिले को लद्दाख के लेह जिले से जोड़ती है। जो बारालाचाला पास है कौन से स्टेट में है या यूटी में? तो हिमाचल प्रदेश स्टेट में है। और यह लाहौल जिले को लद्दाख के लेह जिले से जोड़ती है। और कौन सी श्रेणी में है? जास्कर श्रेणी में। तो तीन क्वेश्चन बन गया यहाँ से जो सबसे इंपॉर्टेंट है। बारालाचाला पास हिमाचल प्रदेश में और लाहौल जिले को लद्दाख के लाहौल जिले को लद्दाख के लेह जिले से जोड़ती है। और कौन सी श्रेणी में है? जास्कर श्रेणी में है। यह लेह मनाली राजमार्ग के किनारे स्थित है। नेक्स्ट है उत्तराखंड। उत्तराखंड में सबसे पहले देखते हैं लिपुलेख पास। कौन से स्टेट या यूटी में है? तो उत्तराखंड में है। यह भारत चीन सीमा पर उत्तराखंड के पिथौरा पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए इस दर्रा का उपयोग किया जाता है। जो लिपुलेख पास है कौन से स्टेट या यूटी में है? उत्तराखंड में है, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में। और कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए इस दर्रा का उपयोग किया जाता है। यह भारत, चीन और नेपाल के ट्राई जंक्शन के नज़दीक है। हालांकि ये पॉइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी देख लो। यह भारत, चीन और नेपाल की सीमाओं के ट्राई जंक्शन के नज़दीक है। कौन सा पास? लिपुलेख पास। तो क्या क्या क्वेश्चन बना यहाँ पे? लिपुलेख पास उत्तराखंड में, उत्तराखंड के किस जिले में? पिथौरागढ़ जिले में। और कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए लिपुलेख पास का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है माना पास। माना दर्रा कौन से स्टेट में है? उत्तराखंड में। यह दर्रा महान हिमालय की कुमाऊं पहाड़ियों में समुद्र तल से 5611 मीटर ऊपर स्थित है। तो इस पॉइंट का कोई मतलब नहीं है। आपको क्या याद रखना है? माना पास उत्तराखंड में है और उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। माना पास उत्तराखंड में है और उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है।
नेक्स्ट है नीति पास। नीति पास कहाँ है? उत्तराखंड में, और उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। नीति पास भी उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन बन गया। नीति पास कहाँ है? उत्तराखंड में, और यह दर्रा उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं मुलिंगला पास। यह गंगोत्री के उत्तर में स्थित है। यहाँ से बस एक ही क्वेश्चन बन सकता है, मुलिंगला पास कौन से स्टेट या यूटी में है? तो उत्तराखंड राज्य में है। इसके अलावा उत्तराखंड में मंगसाधुरा दर्रा और ट्रेल दर्रा उत्तराखंड में स्थित है। हालांकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मुलिंगला पूछ सकता है, मुलिंगला कौन से स्टेट में है? उत्तराखंड में। नेक्स्ट है सिक्किम। तो सिक्किम में दो इंपॉर्टेंट दर्रा है, एक तो NATHULA दर्रा और एक जेलेपला। तो सबसे पहले देखते हैं NATHULA पास। NATHULA पास कौन से स्टेट में है? सिक्किम में है, और यह सिक्किम को तिब्बत से जोड़ता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? सिक्किम को तिब्बत से जोड़ता है। तो यहाँ पे जितने भी बाकी पॉइंट है ना, उनका कोई खास मतलब नहीं है। आपको क्या याद रखना है? NATHULA दर्रा सिक्किम में है और यह सिक्किम को तिब्बत से जोड़ता है। बस दो ही क्वेश्चन बनेंगे यहाँ पे, NATHULA पास सिक्किम और सिक्किम को तिब्बत से जोड़ता है। नेक्स्ट है जेलेपला। जेलेपला पास कहाँ है? सिक्किम में है और यह दर्रा सिक्किम को लहासा से जोड़ता है। दो दो क्वेश्चन बनेंगे यहाँ पे। जेलेपला पास सिक्किम में है और यह दर्रा सिक्किम को लहासा से जोड़ता है। और इस दर्रे को बनाया किसने था? तीस्ता नदी ने यह दर्रा बनाया है। जेलेपला दर्रा तीस्ता नदी ने बनाया है। तीन चार क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट बनेंगे यहाँ से। जेलेपला सिक्किम में, जेलेपला दर्रा सिक्किम को लहासा से जोड़ती है और जेलेपला दर्रा को तीस्ता नदी ने बनाया है। नेक्स्ट देखते हैं अरुणाचल प्रदेश। सबसे पहला दर्रा बोमडीला पास। यह अरुणाचल प्रदेश के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित है स्थित है जो तवांग घाटी के माध्यम से तिब्बत से जुड़ा है। यह अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत की राजधानी लहासा से जोड़ता है। यहाँ से सबसे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे तीन बनेंगे। एक तो बोमडीला पास कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में, जो कि तवांग घाटी के माध्यम से तिब्बत से जुड़ा है और यह अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत की राजधानी लहासा से जोड़ती है। बोमडीला पास कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में, और यह अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत की राजधानी लहासा से जोड़ता है।
नेक्स्ट देखते हैं यांग याम पास। यांग याम पास कौन से स्टेट में है? अरुणाचल प्रदेश में। और ब्रह्मपुत्र नदी इसी दर्रे के पास भारत में प्रवेश करती है। बस दो क्वेश्चन बनेंगे यहाँ से। पहला तो बनेगा यांगया पास कौन से स्टेट या यूटी में है? तो अरुणाचल प्रदेश में है। और ब्रह्मपुत्र नदी इसी दर्रे के पास भारत में प्रवेश करती है। नेक्स्ट है दिफू पास। दिफू दर्रा कौन से स्टेट या यूटी में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। यह म्यांमार सीमा पर अरुणाचल प्रदेश के पूर्व में स्थित है और यह भारत और म्यांमार, म्यांमार के बीच पारंपरिक दर्रा है जो कि मैकमोहन रेखा पर स्थित है। आपसे क्वेश्चन, अगर क्वेश्चन को टफ करना हो तो पूछ सकता है कि कौन सा पास मैकमोहन रेखा पर स्थित है, तो कौन सा पास? दिफू पास। तो बस यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे। एक तो दिफू पास कौन से स्टेट या यूटी में है, तो अरुणाचल प्रदेश में है। यह भारत और म्यांमार के बीच पारंपरिक दर्रा है और यह मैकमोहन रेखा पर स्थित है। नेक्स्ट है पांगसौ दर्रा। पांगसौ दर्रा कौन से स्टेट में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। और यह दर्रा अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से जोड़ता है। जो पांगसौ दर्रा है कौन से स्टेट में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। और अरुणाचल प्रदेश को किससे जोड़ता है? मांडले या म्यांमार से जोड़ता है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश में लेखपानी दर्रा है, हम्बुगन दर्रा है, चंगन दर्रा है, दिहांग है, कुमजोंग दर्रा है। कौन कौन सा दर्रा है? लेखपानी, हम्बुगन, चंगन, दिहांग और कुमजोंग दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है। हालांकि यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनेंगे, लेकिन जो दो मेन इंपॉर्टेंट है, एक पूछ, एक पूछ सकता है आपसे दिहांग दर्रा और दूसरा हम्बुगन दर्रा। नेक्स्ट आते हैं मणिपुर। जो मणिपुर का सबसे इंपॉर्टेंट पास है कौन सा है? तुजू पास, तुजू दर्रा। यह मणिपुर के दक्षिण पूर्व में स्थित है और इम्फाल से तमु जो कि म्यांमार में है का रास्ता इसी से होकर गुजरता है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन बनेगा, एक तो तुजू पास कहाँ है? मणिपुर में, और इम्फाल से तमु का रास्ता इसी से होकर गुजरता है। क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे, इम्फाल से तमु का रास्ता कौन से दर्रे से होकर गुजरती है? तो कौन से दर्रे से होकर गुजरती है? तुजू पास या तुजू दर्रे से।
नेक्स्ट आते हैं राजस्थान। तो सबसे पहले देखते हैं हल्दी घाटी पास, जहाँ पे हल्दी घाटी की लड़ाई हुई थी। तो हल्दी घाटी पास कौन से स्टेट में है? राजस्थान में है। कौन से माउंट माउंटेन रेंज में स्थित है? तो अरावली रेंज में स्थित है। हल्दी घाटी पास कौन से रेंज में स्थित है? अरावली रेंज में स्थित है और यह राज राजस मंडी और पाली को जोड़ता है। तो यहाँ से तीन क्वेश्चन बनेंगे। एक तो हल्दी घाटी पास कौन से स्टेट या यूटी में है? तो राजस्थान में है। कौन से रेंज में है? अरावली रेंज में है और राजस मंडी राजस मंडी और पाली को कनेक्ट करता है। नेक्स्ट है गोरम घाट पास। गोरम घाट दर्रा कौन से स्टेट में है? राजस्थान में है। कौन से रेंज में स्थित है? अरावली रेंज में स्थित है और यह उदयपुर शहर को जालोर और सिरोही से जोड़ता है। जो गोरम घाट दर्रा है कौन से स्टेट में है? राजस्थान में है। कौन से रेंज में स्थित है? अरावली रेंज में स्थित है और गोरम घाट पास उदयपुर शहर को जालोर और सिरोही से जोड़ता है। अब देखते हैं केरल में जो इम्पोर्टेंट पास है। तो सबसे पहले देखते हैं पालघाट। पालघाट कहाँ स्थित है? केरल में। पहला क्वेश्चन तो ये बन गया। और इसे पलक्कड़ गैप भी कहा जाता है। पलक्कड़ गैप किसे कहा जाता है? पालघाट को। यह उत्तर में नीलगिरी पहाड़ियों और दक्षिण में अन्नामलई पहाड़ियों को जोड़ता है। जो पालघाट है यह उत्तर में नीलगिरी पहाड़ियों और दक्षिण में अन्नामलाई पहाड़ियों को जोड़ता है। नेक्स्ट है सेनकोटा पास। सेनकोटा पास कहाँ है? केरल में है, जो कि नागरकोइल और इलायची पहाड़ियों के बीच स्थित यह दर्रा तिरुवनंतपुरम और मदुरई को जोड़ता है। सेनकोटा पास कहाँ है? केरला में है और किसे कनेक्ट करता है? तिरुवनंतपुरम केरला, जो कि केरला में है, और मदुरई जो कि तमिलनाडु में है, इन दोनों को कनेक्ट करता है। कौन सा पास करता है? सेनकोटा पास। तिरुवनंतपुरम और मदुरई को कौन सा पास कनेक्ट करता है? सेनकोटा पास। और कौन से स्टेट में स्थित है सेनकोटा पास? केरल में। नेक्स्ट आते हैं महाराष्ट्र। सबसे पहले देखते हैं थालघाट। थालघाट दर्रा कौन से स्टेट या यूटी में स्थित है? पहला क्वेश्चन तो यही बनेगा, तो महाराष्ट्र में स्थित है और यह नासिक को मुंबई से जोड़ता है। बस दो क्वेश्चन बनेगा, थालघाट महाराष्ट्र में और जो थालघाट पास है यह नासिक को मुंबई से जोड़ता है। तीसरा कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा इस पे। और एक हाँ, और यह जो पास है कहाँ स्थित है? पश्चिमी घाट में। जो थालघाट पास है कहाँ स्थित है? पश्चिमी घाट में एक दर्रा है।
नेक्स्ट है भोर घाट, पश्चिमी घाट में स्थित है। कौन से स्टेट में है? महाराष्ट्र में है और यह मुंबई को पुणे से जोड़ता है। याद करने का तरीका B M P, B M P याद कर लो। बी से भोर घाट, एम से मुंबई और पी से पुणे। उत्तर से दक्षिण की ओर जाने वाली, जाने वाले चार महत्वपूर्ण दर्रे थालघाट, भोरघाट, पालघाट और सेनकोटा है। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि जो वेस्टर्न घाट के, पश्चिमी घाट के जो पास पास है उनको आपको नॉर्थ से साउथ की तरफ अरेंज करना है। तो कैसे करेंगे? सबसे पहले कौन आता है नॉर्थ में? थाल घाट आता है, इसके बाद भोर घाट आता है, इसके बाद पाल घाट आता है, इसके बाद सेनकोटा आता है। सबसे नीचे कौन सा है? सेनकोटा। इसको याद करने का तरीका तो अल्फ़ाबेटिकल लिख लो पहले। सबसे पहले थाल घाट आ रहा है ना, टी, फिर आ रहा है भोर घाट, फिर आ रहा है पाल घाट, फिर आ रहा है सेनकोटा। अगर आपको एग्जाम में याद नहीं है और आपके पास ऑप्शन है, इसको आपको नॉर्थ से साउथ की ओर अरेंज करना है, तो कैसे करोगे? तो अल्फ़ाबेटिकल अरेंज कर लो। सबसे पहले क्या आएगा? बी आएगा, फिर पी आएगा, फिर एस आएगा, फिर टी आएगा। तो जो लास्ट में आएगा ना उसको पहले शिफ्ट कर लेना है। यहाँ पे टी मेंशन कर दो, केवल टी मेंशन कर दिया यहाँ पे। अब देखो सबसे पहले क्या आया? थाल घाट, फिर भोर घाट, फिर भी फिर क्या आया? पाल घाट, फिर सेनकोटा। तो इसे हमें नॉर्थ से साउथ की तरफ अरेंज करना होता है। अब आते हैं मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश का जो सबसे इंपॉर्टेंट पास है वो क्या है? असीरगढ़ पास, असीरगढ़ दर्रा कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट, असीरगढ़ दर्रा कौन से स्टेट या यूटी में स्थित है? तो मध्य प्रदेश में स्थित है। और कौन से रेंज में स्थित है? तो सतपुड़ा रेंज में स्थित है। असीरगढ़ पास मध्य प्रदेश में और सतपुड़ा रेंज में स्थित है। यह नर्मदा और ताप्ती घाटियों को जोड़ता है और इसे दक्कन की कुंजी के रूप में भी जाना जाता है। यहाँ से चार सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, असीरगढ़ पास मध्य प्रदेश में है, कौन से रेंज में स्थित है? सतपुड़ा रेंज में। और कौन सी घाटियों को कनेक्ट करता है? तो नर्मदा और ताप्ती घाटियों को जोड़ता है और इसे दक्कन की कुंजी के रूप में भी जाना जाता है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।